अच्छा, लोग कभी-कभी चंद्रशेखर आज़ाद का मजाक भी उड़ाते हैं, अगर आपने ये कभी चीज़ें देखी भी हो कि जो व्यक्ति अभी तक जो है एक पार्षद नहीं बना, विधायक नहीं बना और उसके जो समर्थक हैं वो लाल किले की बात करते हैं, तो ये इतना आसान तो है नहीं।
देखिए, आंधी को रोकना रोक सकती है, लेकिन तूफान को रोकना इनकी बस की नहीं है।
तो चंद्रशेखर आज़ाद तूफान है।
जी, वो तूफान है और उस तूफान के पीछे हम खड़े हैं। जब चक्रवर्ती तूफान का जब नाम आता है तो धरती हिलती है। तो हमारे जो भाई हैं चंद्रशेखर आज़ाद जी, वो एक चक्रवर्ती तूफान से भी बड़ा तूफान है, वो बड़ी तेज़ी से दौड़ रहा है। कल गंगापुर में आप देखने को मिलेगा।
चलिए, साहब कह रहे हैं कि चंद्रशेखर आज़ाद तूफान है, आप कैसे सोच रहे हैं?
बिल्कुल तूफान है, भौकाल आ जाएगा कल गंगापुर सिटी में आप देखना।
जी।
उम्मीदों से परे लोग आते हैं, हजारों हजारों की संख्या में आएंगे। वो ग्राउंड है ना, उसमें एक कदम रखने की जगह नहीं मिलेगी, आप देख लेना कल। यही नहीं पता चल रहा है कि इसका पैसा कौन दे रहा है। ये समाज है सर, जिसको पलकों पर बिठा लेती है ना। पुराने लोग समझ रहे हैं धीरे धीरे भाई चंद्रशेखर आजाद की भावनाओं को, और भाई चंद्रशेखर आजाद एक तूफान है, और जब वो आएगा, सैलाब आएगा गंगापुर सिटी में, और बहुजन जाग रहा है, बहुजनों का दौर आएगा, लोगों का समय आया है।
अमेरिका इब्राहिम लिंकन था और जंगल में लकड़ियाँ बीनता था। अमेरिका का कितनी बार राष्ट्रपति रहा हो? चार बार। तो आज हमारा चंद्रशेखर भाई पार्षद नहीं है, उसके बाद हेलीकॉप्टर मुड़ रहा। तो आप देख लीजिए इक्कीसवीं सदी बहुजनों का राज है, ये अच्छा मैसेज है। और जो मनुवादी हैं उनके पेट में मरोड़े इसलिए उठते हैं कि जो दलित का बच्चा चप्पल उठा के चलता था, आज हमारे सामने ब्लैक चश्मा पहनकर जो मूछों पे ताव देखकर और हेलीकॉप्टर में उड़ रहा है, वो दर्द उनके पेट में मरोड़े चल रहे हैं। अभी तो शुरुआत है, हमने लड़ना शुरू किया है। चंद्रशेखर भाई ने कहा कि इस तरीके से हमारे कार्यकर्ता काम करते रहे तो बीस साल नहीं दस साल के अंदर मान्यवर साहब कांशीराम का और हमारे जितने भी महापुरुष है, ज्योतिबा फुले, बाबा साहब, उनका सपना पूरा करेंगे। कि आज चंद्रशेखर भाई के वजह से जो दुकानें चलती थी समाज के दलालों की, वो दुकानें बंद हो चुकी, इसलिए उनके पेट में दर्द है।
नमस्कार, जय भीम आप सभी को। इस वक्त मैं राजस्थान गंगापुर सिटी में मौजूद हूँ और कल यहाँ पर चंद्रशेखर आज़ाद पहुँचेंगे गंगापुर सिटी में। तीसरा जो सामाजिक सम्मेलन है वो यहाँ पर किया जा रहा है और जो तैयारियाँ हैं आयोजकों की उसको लेकर के यहाँ पर हम बात करेंगे। तमाम लोग हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। तो सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे।
संजय वाल्मीकि।
संजय वाल्मीकि जी, तो किस तरह की तैयारियां हैं और इसको लेकर के उद्देश्य क्या है आपका सम्मेलनों के पीछे?
देखिए जी, ये तीसरा न्याय सम्मेलन है, सामाजिक न्याय सम्मेलन, जिसमें अभी तक दो, एक तो हमारा जो हुआ है वो नैनवा में हुआ और पूरी राजस्थान में दूसरा सम्मेलन है। जैसे तीन सम्मेलन हो चुके हैं, तीसरा सम्मेलन हमारा आज कल में होने जा रहा है। इसके उद्देश्य में यह है कि जो सामंतवाद, मनुवाद जो है वो इस सरकारों से जो हमारी लड़ाई है वो ये है कि जिस तरीके से देखा जा रहा है कि एट्रोसिटियों पे कहीं लगाम लगी नहीं जा रही है। जैसे पहले जितेंद्र मेघवाल जी की जो हत्या हुई मूछ रखने पर, कार्तिक भील जो अभी कुछ दिन पहले उनका मर्डर हुआ, ओम प्रकाश रेगर जिसे यहाँ का जो प्रशासन दबाव दबाव डलवा कर आत्महत्या कर लेता है। अभी नेक्स्ट ही परसों की घटना, एक दलित महिला जिस पर एसिड फेंक कर उसका बलात्कार कर कर उसकी हत्या कर दी जाती है। इन कई मुद्दों को लेकर जो न्याय यात्रा का जो प्लान है वो कल आपको देखने को मिलेगा कि भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी कल इस धरती से जो धाड़ेंगे इन सरकारों की जो नीति और रीति है उस पर चर्चा होगी। ये बहुजन जाग चुका है और ये प्लान कर रहा है भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी को इस भारत की, दिल्ली की जो लाल किला है उस पर बहुत जल्दी हम नीला झंडा लहराने वाले हैं, क्योंकि मान्यवर काशीराम जी।
अच्छा, आपने बात कही दिल्ली के लाल किले की। अच्छा, लोग कभी कभी चंद्रशेखर आज़ाद का मजाक भी उड़ाते हैं, अगर आपने ये कभी चीज़ें देखी भी हो कि जो व्यक्ति अभी तक जो है एक पार्षद नहीं बना, विधायक नहीं बना और उसके जो समर्थक हैं वो लाल किले की बात करते हैं, तो ये इतना आसान तो है नहीं।
देखिए, आंधी को रोकना रोक सकती है, लेकिन तूफान को रोकना इनकी बस की नहीं है।
तो चंद्रशेखर आज़ाद तूफान है।
जी, वो तूफान है और उस तूफान के पीछे हम खड़े हैं।
अच्छा।
उसको रोकना इस केंद्र की सरकार, जो मनुवादियों की सरकार है, या जो प्रधानमंत्री का है नरेंद्र मोदी जी, जो बार बार अपना संबोधन में कहते कुछ और हैं और करते कुछ और है। करनी और कतरी में जो अंतर है वो यह है झूठ बोलना। उनका झूठ अब ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, बहुत जल्दी 2024 के अंदर उनको पता लग जाएगा ये तूफान कितनी तेज़ी से दौड़ रहा है। चक्रवर्ती तूफान जब जब चक्रवर्ती तूफान का जब नाम आता है तो धरतियाँ हिलती हैं। तो हमारे जो भाई हैं चंद्रशेखर आज़ाद जी, वो एक चक्रवर्ती तूफान से भी बड़ा तूफान है, वो बड़ी तेज़ी से दौड़ रहा है। कल गंगापुर में आप देखने को मिलेगा।
चलिए, साहब कह रहे हैं कि चंद्रशेखर आज़ाद तूफान है, आप क्या सोच रहे हैं?
बिल्कुल तूफान है, भौकाल आ जाएगा कल गंगापुर सिटी में, आप देखना।
जी। हम्म।
और <clears throat> देखिए सर, अभी आपने भाई से पूछा कि लोग मजाक बनाते हैं, बनाते होंगे लोग मजाक, लेकिन एक समय वो आएगा कि भाई चंद्रशेखर आज़ाद इस देश के प्रधानमंत्री के रूप में दिल्ली की गद्दी पर काबिज होगा।
थोड़ा सा फ्लो थोड़ा सा तेज रखिए।
जी, दिल्ली की गद्दी पर काबिज होगा भाई। और सर एक बात और है कि कल जो सामाजिक न्याय सम्मेलन होने वाला है, यहाँ ये तीसरा है राजस्थान का और पूर्वी राजस्थान का दूसरा सम्मेलन है। यहाँ ये जनरल सीट है प्रॉपर जहाँ हो रहा है, और यहाँ से ये आश्वासन हमें गाँव से मिला है विधानसभा क्षेत्र से कि ये सीट निकलेगी।
अच्छा।
जी, अभी से लोगों ने अपने मन में ये तय कर लिया है कि ये सीट, इस सीट को भाई चंद्रशेखर चंद्रशेखर आज़ाद जी की झोली में देना है।
लगभग कितने लोग आएँगे कल? क्या उम्मीद है आपको?
भा, भाई जब कहीं पहुँचते हैं ना तो वहाँ उम्मीदों से परे लोग आते हैं, हजारों हजारों की संख्या में आएँगे।
कार्यक्रम में।
वो ग्राउंड है ना, उसमें एक कदम रखने की जगह नहीं मिलेगी, आप देख लेना कल। और कल मैं आपके चैनल के माध्यम से अगर कोई भाई जो आपके दर्शक हैं जो देख रहे हों, उनसे भी ये निवेदन है कि कल गंगापुर सिटी दस बजे फल सब्जी मंडी उदय मोड़ सामाजिक न्याय सम्मेलन में आप अधिक से अधिक संख्या में पहुँचें। चंद्रशेखर आज़ाद भाई बारह बजे टेक ऑफ हो जाएगा हेलीकॉप्टर यहाँ, और लगभग साढ़े बारह बजे के आसपास पौन बारह पैंतालीस तक भाई चंद्रशेखर आज़ाद मंच, मंच पर होंगे हम सबके बीच और हमें संबोधन करेंगे।
अच्छा अच्छा एक बात बताइए अब हेलीकॉप्टर की बात भी आ गई।
जी।
अच्छा हेलीकॉप्टर में जब यहाँ पर पहुँच रहे हैं चंद्रशेखर आज़ाद मेरे ख्याल अब दूसरी बार आएँगे हेलीकॉप्टर से राजस्थान की बात करें तो है? उन पे ये भी जो है जो उनके विरोधी हैं ये भी बात सामने आई कि जो है लोगों के पैसे को सिर्फ़ फूका जा रहा है और बंदा हेलीकॉप्टर में घूम रहा है आप क्या मानते हैं?
ऐसा नहीं है सर। और
ये जो विरोधी है वो इस तरह की बात कर रहे हैं।
उनके पेट में दर्द
उनके पेट में दर्द हो जाता है। भाई चंद्रशेखर आज़ाद उभरता हुआ सितारा है। और बस अगर देखो सर, जब जन्म होता है ना बच्चे का, तो उसे ये नहीं पता होता कि हम मैं किस जाति में, किस धर्म में, किस परिवार में मेरा जन्म हो रहा है। सिर्फ और सिर्फ भाई दलित समाज से हैं, इस वजह से इन मनवादी लोगों के पेट में जलन हो जाती है। ऐसा क्यों?
वो जो हेलीकॉप्टर में बैठ।
हम्म? और सर एक पत्रकार महोदय ने और पूछा था मेरे से यही सवाल, उनको भी मैंने यही कहा था और आपको भी एक बात बढ़ा के एक बोलता हूँ। मान्यवर काशीराम साहब ने से एक पत्रकार ने सवाल किया था कि सबसे महँगी सवारी आपको क्या लगी? कि साइकिल की। क्यों? कि जब मैं संघर्ष करता था तो मेरे पास पैसे नहीं होते थे और साइकिल पंचर भी हो जाए ना तो मैं तरस जाता था। और जब और उन्होंने सबसे सस्ती जो यात्रा बताई थी वो हेलीकॉप्टर की, कि मुझे ये ही नहीं पता इसका पेट्रोल कहाँ से आ रहा है, इस ये कब मैं कहूँगा तब आएगा, मैं कहूँगा जब जाएगा, ये ही नहीं पता चल रहा है कि इसका पैसा कौन दे रहा है। ये समाज है सर, जिसको पलकों पर बिठा लेती है ना हमारी समाज। हमारी समाज बहुत जल्दी जाग रही है और जाग जाएगी। जब हम जैसे युवा युवा पीढ़ी के लोग जब देखो परिवार में आएँगे ना, पुराने लोग समझ रहे हैं धीरे धीरे भाई चंद्रशेखर आज़ाद की भावनाओं को, और भाई चंद्रशेखर आज़ाद एक तूफान है और जब वो आएगा, सैलाब आएगा गंगापुर सिटी में और यहाँ की सीट निकाल के देंगे। भाई को आपने देखा होगा गठबंधन में हमारे प्रत्याशी थे वो यूपी में, उनसे गठबंधन था आरएलडी और एसपी से, वहाँ भी खतौली से हम्म, मदन भैया वो चौबीस हजार वोटों से जीते चुनाव, वो भाई चंद्रशेखर आजाद की देन है।
तो आपको क्या लग रहा है कि उस खतौली वाली सीट की तर्ज पर यहाँ राजस्थान में भी जो है लोग प्यार करेंगे चंद्रशेखर आज़ाद को?
जी। सर, वो गठबंधन एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी एक बहुजन समाज का गठबंधन है और जब बहुजन समाज एकजुट हो जाएगा, सत्ता हमारे मुट्ठी में है, कहीं कोई दिक्कत भी नहीं है। और बहुजन जाग रहा है, बहुजनों का दौर आएगा, लोगों का समय आया है, आने वाले समय में बहुजनों का दौर आएगा। और जब दौर आएगा ना, जिसकी सत्ता होती है उस पर कभी अत्याचार नहीं होते, उसकी माँ बहनों की तरफ कोई आँख उठाने की आँख उठाकर देखने की कोशिश नहीं करता है सर, है ना। और ये सिर्फ और सिर्फ मान्यवर काशीराम साहब के बाद भाई चंद्रशेखर आजाद में संघर्ष करने की, भाई चंद्रशेखर आजाद मंजिल को दूर नहीं समझते, मंजिल कितनी भी दूर हो जाए उनका संघर्ष में कोई कमी नहीं है और एक दिन हम मंजिल पर जरूर पहुंचेंगे सर, है ना। बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए एक बार पुनः कोशिश करेंगे आपसे बात करने की। अच्छा एक बात बताइए सर कि क्या लग रहा है कि मान्यवर काशीराम साहब की तर्ज पर चंद्रशेखर आज़ाद राजनीति में सफल होंगे?
बिल्कुल, और बिल्कुल जो मान्यवर साहब का काशीराम जी की नीतियों पे आदरणीय चंद्रशेखर आज़ाद जी चल रहे हैं।
भविष्य में आप क्या देखते हैं?
और आपने कुछ हमारे साथियों से थोड़ी देर पहले एक सवाल किया था कि चंद्रशेखर भाई अभी पार्षद नहीं है, क्या इस देश का प्रधानमंत्री बन जाएगा? तो माननीय पत्रकार महोदय जी, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो अमेरिका इब्राहिम लिंकन था वो जंगल में लकड़ियाँ बीनता था। अमेरिका का कितनी बार राष्ट्रपति रहा हो? चार बार। तो आज हमारा चंद्रशेखर भाई पार्षद नहीं है, उसके बाद हेलीकॉप्टर मुड़ रहा। तो आप देख लीजिए इक्कीसवीं सदी बहुजनों का राज है, ये अच्छा मैसेज है। और जो मनुवादी हैं उनके पेट में मरोड़े इसलिए उठते हैं कि जो दलित का बच्चा चप्पल उठा के चलता था, आज हमारे सामने ब्लैक चश्मा पहनकर जो मूछों पे ताव देकर और हेलीकॉप्टर में उड़ रहा है, वो दर्द उनके पेट में मरोड़े चल रहे हैं। अभी तो शुरुआत है, हमने लड़ना शुरू किया है। जब इस लड़ाई को अभी बहुत लंबा लड़ना है। और चंद्रशेखर भाई ने कहा था दस या बीस साल में हम दिल्ली के जो लाल किला उस पर अपना पंसील और नीला झंडा लहरा देंगे। मगर आप देख सकते हो जो बहुजन बहुजन समाज के तमाम युवा हैं, माइनॉरिटी समाज के जो तमाम युवा हैं, वो इस सपने को चंद्रशेखर भाई ने कहा कि इस तरीके से हमारे कार्यकर्ता काम करते रहे तो 20 साल नहीं 10 साल के अंदर मान्यवर साहब काशीराम का और हमारे जितने भी महापुरुष है, ज्योतिबा फूले, बाबा साहब, उनका सपना पूरा करेंगे। ये आदरणीय चंद्रशेखर आजाद जी, bheem_army और आजाद आजाद समाज पार्टी के नेतृत्व में इस सपने को हम हमारे महापुरुषों को जो सपना 10 साल में पूरा करके हम दिखाएंगे लोगों को।
अच्छा, आपने कहा कि मनुवादियों के पेट में दर्द हो रहा है, आपको ऐसा नहीं लगता कि मनुवादियों के पेट में दर्द कम है जो अपने ही लोग हैं, जो विरोधी दल हैं या फिर सामाजिक संगठन है, उनके पेट में दर्द ज़्यादा है और चंद्रशेखर आज़ाद को वोट कटवा नाम से कहते हैं कि ये तो वोट कटवा है।
बिल्कुल सर, साहब ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि जो इस देश के अंदर छोटे मोटे संगठन है, तो आज तक जो कांग्रेस बीजेपी रही है, पिचहत्तर साल इस देश के अंदर राज किए है, सिर्फ उनके तलवा चाटते हैं। इनके अलावा उन पार्टियों ने, उन संगठनों ने कुछ नहीं किया। आज चंद्रशेखर भाई के वजह से जो दुकानें चलती थी समाज के दलालों की, वो दुकानें बंद हो चुकी, इसलिए उनके पेट में दर्द है।
जिसकी दुकानें बंद होती है उसके पेट में तो दर्द होगा ही। अभी जैसे मान लीजिए ये मूछ है, अब भाई भी मूछों पे ताव देते हैं और हमें भी दिखा देना सिखा दिया उन्होंने, तो ये मूछें बरकरार रहेगी बहुजनों की और आने वाला समय बहुजन का रहेगा।
तो ये आप मानते हैं कि मूछों में जो आप ताप दे रहे हैं, इस मूछ की ताप पे एक भाई की आपके यहाँ पे हत्या हुई थी, जितेंद्र मेघवाल, तो अगर चंद्रशेखर के हाथ में कभी सत्ता आती है आने वाले समय में तो क्या होगा कि इस तरह की घटनाएँ?
गिन गिन के हिसाब लिया जाएगा।
उसका
जो हजारों साल से हमारा जो समाज पीड़ित है उनका गिन गिन के हिसाब लिया जाएगा। और जो लोग हैं उन वो जरा हमारा इतिहास पढ़ ले, क्योंकि हम उस कौम के हैं, नागवंश के हैं, जो अशोक सम्राट जो विश्व प्रतापी राजा है, हमने पूरे विश्व पर राज कर रखा है। जरा इतिहास उठा के देख ले और वो दौर फिर आएगा। बाबा साहब ने कहा था, हमारे महापुरुषों ने, जो इक्कीसवीं सदी हो बहुजनों की हो, तो इक्कीसवीं सदी यानी चल रही है और वो राज आप देख रहे हो, ऐलान हो चुका, आगाज हो चुका है, पूरी तरीके से इस लड़ाई को लड़ने के लिए हम तैयार हैं।
इसका ऐलान हो चुका है, आगाज हो।
चलिए, धन्यवाद हमसे बात करने का। गंगापुर सिटी में मैं मौजूद हूँ और जो आयोजक के उनके जितने भी सहयोगी थे वो यहाँ जो पार्टी का कार्यालय बनाया गया है इस रैली के लिए, इस सम्मेलन के लिए, वहाँ पर हम लोग मौजूद थे और हमने उनसे बातचीत की। तो उनका मानना कहीं ना कहीं यही है कि जो समय है वो अब करवट ले चुका है, बदलाव की तरफ जो बहुजन राजनीति है वो चल चुकी है और चंद्रशेखर आज़ाद कहीं ना कहीं आने वाले समय में एक बड़े लीडर बन के उभरेंगे और समाज का नेतृत्व करेंगे। तो क्या लगता है आपको? कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।